Hello friend, welcome to CivilGyan. आप सभी का सिविल ज्ञान में स्वागत करता हूं। आज की क्लास surveying की है, जो कि स्पेशल आपको रोज़ाना क्लास मिलती है, तो आप लोग इस क्लास को देखते चले हुए आ रहे होंगे। आज आज हमारी पहली नहीं, आज हमारी पांचवी क्लास है। ये हमारी भैया आज पांचवी क्लास है। इस क्लास के अंतर्गत हम लोग surveying के linear मेजरमेंट का जो आपका टॉपिक है उसके क्वेश्चन हम लोग आज करने वाले हैं। लगभग आज आपको आज या कल से ये आपका ख़त्म हो जाएगा, फिर हम नेक्स्ट कंपास surveying पे करेंगे। जो हमारा टारगेट था आपको आज पढ़ने के लिए कंपास surveying मैंने दिया था, क्योंकि आप लोग आगे आगे पढ़ते चलो, मैं पीछे क्वेश्चन आपको कराते हुए चला आ रहा हूँ। आप अपने लेवल से भी क्वेश्चन करते रहो। ये सारे क्वेश्चन जो है टीसीएस पैटर्न के क्वेश्चन हैं, जो मैं लेकर आज इनकी क्लास में आज को लेकर आपके बीच में आया हूँ। तो पूरा जो है कम से कम पच्चीस तीस सवाल हैं। इन क्वेश्चनों को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चनों को स्टार्ट करने से पहले भैया अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जहाँ पे हमको जहाँ से हम जहाँ पर हम आपको रोज़ाना जो है एक टारगेट देते हैं, उसको पूरा करने में आपकी हेल्प भी करते हैं। ठीक है, तो चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका है permissible limit of error in chaining for measurement on rough और हिली ग्राउंड। तो कितना होता है? वन इन टू थाउजेंड होता है, या वन इन वन थाउजेंड होता है, कि वन इन फाइव हंड्रेड होता है, वन इन टू हंड्रेड फिफ्टी होता है। तो जब भी आपका रफ और हिली ग्राउंड के लिए कहता है तो आपका वन रेशियो दो सौ पचास होता है, डी आपका हो जाएगा करेक्ट उत्तर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका during chaining along a straight line, मतलब अगर हम लोग चेनिंग कार्य कर रहे हैं एक सीधी रेखा पर, the leader of the survey party has three arrow and while of follower has five arrow, the distance of the follower from the starting point will be. अगर जब भी इस तरीके कोई क्वेश्चन आए, अगर पूछे कि कितना डिस्टेंस कवर किया गया, तो जो फॉलोअर के पास, जो आपका फॉलोअर होगा उसके पास जितना नंबर ऑफ एरो होगा, नंबर ऑफ एरो जितना उसके पास होगा, तो वही आपका जो है उतनी चेन आपकी कवर की गई होगी। तो यहाँ पे कितना है फॉलोअर के पास, फाइव एरो है, तो फाइव चेन आपका हो जाएगा। भाई अब, अब आप पूछोगे ऐसा आप क्यों कहते हो? देखो, जब भी हम लोग कोई सर्वे काम शुरू करते हैं तो जो लीडर होता है, लीडर भाई साहब क्या होता है, वो आगे आगे जो है, आगे आगे जो है चेन का एक हाथ पकड़ करके चलता चला करता है। ठीक है, और उसके पास जो है स्टार्टिंग में दस एरो होते हैं। सपोज यहाँ पे आपका क्या फॉलोअर है, यहाँ पे भाई साहब क्या है आपके फॉलोअर साहब खड़े हैं और इनके पास कुछ नहीं होता, बस इनके पास क्या होता है, चेन का आखिरी सिरा होता है। ठीक, अब जब ये आगे लीडर वाले भाई साहब जब आगे बढ़ेंगे तो क्या करेंगे, जब आगे ये बढ़ेंगे तो ये जैसे ये आगे बढ़ेंगे तो अब यहाँ पे जब ये आगे बढ़ेंगे तो ये यहाँ पहुँच जाएंगे और इनके पास जो एरो यहाँ पे इन्होंने पहली एरो अपने जो यहाँ पे जो है ज़मीन में ज़मीन में यहाँ पे फंसा रखी होगी, इसको छोड़ देंगे और इनके पास बची हुई अब यहाँ दस एरो थी, अब यहाँ जब पहुँचेंगे बाद नौ एरो बचेगी और एक एरो और निकल के यहाँ पे डाल देंगे। जो आपका चेन होता है उसकी मुठिया के अंदर इसे डाल देते हैं। जब यहाँ पर आपका जो फॉलोअर होता है जब यहाँ चल करके यहाँ पहुँचता है, जब आपका फॉलोअर जब आपका फॉलोअर चल करके यहाँ जब पहुँच जाता है, वो यहाँ आता है, तो ये यहाँ पे लगी हुई एरो को उखाड़ लेता है और यहाँ पे क्योंकि बिना उखाड़े उखाड़ेगा यहाँ पे लगी हुई तभी आगे बढ़ पाएगा, तो उखाड़ कर जो है उसको अपने जेब में रख लेता है, ठीक है। और फिर यहाँ पे खड़ा हो जाता है, फिर वो लीडर अपना काम यहाँ जो करता है नापना अपना नापता है, फिर यहाँ पे खड़ा रहता है। फिर इसी प्रकार जब भाई ये आगे बढ़ता है अपनी एरो को यहाँ रखता है और फिर यहाँ पे फॉलोअर आकर के दूसरे एरो को उखाड़ लेता है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि फॉलोअर जो है लीडर के पीछे पीछे चलता है और जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है जो एरो होती है उसके बाद इकट्ठा होती जाती हैं। तो फॉलोअर के पास जो एरो इकट्ठा हुई हुई रहती हैं वो एक चेन लेंथ के बराबर होती है। अगर एक एरो इकट्ठा की तो मतलब कि जब एक एरो उससे पहुंचेगा तो वहाँ पे एक एरो उठा लेगा तो एक चेन लेंथ कंप्लीट हो गई। तो वही है क्वेश्चन कि फॉलोअर के पास कितनी एरो है, तो फाइव एरो है। तो कहने मतलब क्या है कि फाइव चेन तक की डिस्टेंस को मेजर कर दिया गया है, ठीक। बस इतना ही इसके पीछे कंसेप्ट होता है, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आपका है chainage is the distance measured. जो चेनेज होती है वो जो डिस्टेंस नापी जाती है वो कैसे होती है? तो भैया जो आपकी चेन लाइन यहाँ पे अपनी जो आपने चेन लाइन डाली होगी, ठीक है, ये आपकी चेन लाइन होती है, आपने यहाँ पे चेन लाइन पे डाल रखी है, ठीक, ये आपकी चेन लाइन है। तो आपका जो चेनेज होता है वो एलोंग ए चेन लाइन, मतलब इसी चेन लाइन के एलोंग जो आप अपनी डिस्टेंस को मेजर करते हो वही आपका क्या होता है, चेनेज होता है, ठीक है। तो यही आपका क्या होता है, यही आपकी जो है चेनेज होती है। तो ऑप्शन ए आपका जो यहाँ पे हो जाएगा वो राइट आंसर होगा कि along a chain line is the right answer, ठीक। परपेंडिकुलर नहीं होता, परपेंडिकुलर टाइलन यही हो भी नहीं होता, तो ये भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है in chain surveying equation the first step taken is. अगर हम लोग चेन सर्वे करते हैं तो पहला जो चरण होता है वो क्या होता है, पहला स्टेप क्या रेफरेंस स्केच बना डालते हैं, कि मार्किंग कर देते हैं, कि रनिंग सर्वे लाइन कर देते हैं, कि रिकॉनेसेंस करते हैं। तो भैया जो पहला सर्वे होता है वो आपका रिकॉनेसेंस, जो पहला चरण होता है वो आपका रिकॉनेसेंस ही किया जाता है। रेफरेंस स्केच नहीं बनाते हैं, मार्किंग स्टेशन नहीं करते हैं, रनिंग सर्वे तो सब बात के काम होती है। पहले हमको जो है रफली एक आइडिया लगाना होता है कि कहाँ से हमारी सर्वे लाइन जाएगी, कहाँ पे कितने मिनिमम बाधाएँ हैं, कैसे कैसे क्या हैं, तो उसी को हम लोग कहते हैं रिकॉनेसेंस सर्वे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है in the survey the slope correction apply to the base line is. Survey के अंदर जो आपका स्लोप करेक्शन होता है अप्लाइड होता है to the base line is always cumulative, always compensative. देखो जो स्लोप करेक्शन होता है, जो एरर होती है स्लोप की वजह से जो आपकी जो एरर आती है वो पॉजिटिव एरर आती है, क्या आती है, पॉजिटिव एरर आती है, ठीक है। जब मान लो देखो स्लोप में क्या होता है कि मान लो आपको ये डिस्टेंस नापना था, ए बी ये आपको डिस्टेंस नापना था, पर होता क्या स्लोप जैसे हम लोग ये डिस्टेंस जो ए सी नापते हैं ये हमेशा जो है इस वाले लंबाई से, अगर मान लो ये स्लोप अगर थीटा है तो इस मान लो ये हमने चेन लेंथ नाप दी एल, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, हमारी हो जाएगी एल कॉस थीटा। तो ये जो लंबाई होती है इस वाले से हमेशा क्या होती है, अधिक नापी जाती है। तो जब हमेशा पॉजिटिव में वैल्यू नापी जाएगी तो उसका करेक्शन किसमें होगा, नेगेटिव में होगा। तो वही कहा गया है कि जब भी आपका जो स्लोप करेक्शन होता है वो ऑलवेज कंपनसेटिव भी है, कंपनसेटिव तो नहीं होगा। कंपनसेटिंग मतलब क्या हो गया कि वो लास्ट में अपने इफेक्ट को ख़त्म कर दे, नहीं। समटाइम्स कुमुलेटिव ये भी नहीं होगा, तो वो ऑलवेज कुमुलेटिव होता है। और कुमुलेटिव का मतलब क्या होता है कि या तो पॉजिटिव में वैल्यू होगी तो बढ़ेगी, या तो फिर निगेटिव वैल्यू होगी, तो एक ही चीज़ रहती है यहाँ पे। मतलब अगर एरर पॉजिटिव उत्पन्न हुई तो ए पॉजिटिव ही रहेगी, निगेटिव हुई तो निगेटिव ही रहेगी, ठीक है। तो ये होता है आपका slope correction, always cumulative. Option number A the right answer होगा। अगला क्वेश्चन आपका फार्मूले के ऊपर है कि F H is the difference, इसको सबको पता है भैया, F H is the difference in height between end point of a chain of length L, the required slope correction कितना होगा, तो H square upon two L होता है आपका। ऑप्शन नंबर ए द आपका हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है correction per chain length of hundred link along a slope of alpha radian. तो अल्फा रेडियन के इस वक्त में जो आपका होता है भैया, मतलब अगर हम बात करें ये जो हमारा स्लोप करेक्शन होता है ये इस तरीके से होता है, L cos theta minus L. तो अगर हम लोग एल निकाल लेते हैं तो कॉस थीटा माइनस वन आ जाता है, तो ये आपका डिग्री वगैरह में होता है। यहाँ पे एल आपका हंड्रेड है, तो ये डिग्री वगैरह का कंसेप्ट यहाँ पे हटा करके क्यों अल्फा रेडियन में है तो हंड्रेड इंटू अल्फा हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्या हो जाता है आपका राइट आंसर इस तरीके से हो जाता है। For taking offset with an optical square on the right hand side of the chain line it is held. अगर हम लोग राइट हैंड साइड में कोई चेन लाइन अगर आपकी है, सपोज ये आपकी क्या है चेन लाइन है और कोई ऑब्जेक्ट है जो कि इस चेन लाइन के दाएँ साइड में यहाँ पे स्थित है और इसका हमको यहाँ से ऑफसेट अगर लेना है तो हमारे हाथ में जो ऑप्टिकल स्क्वायर होगा, ऑप्टिकल स्क्वायर होगा वो किस हाथ में रखेंगे, बाएँ हाथ में रखेंगे या दाएँ हाथ में। यहाँ पे हमारा समझ लो फेस है, हम लोग इधर, इधर की ओर हमारा फेस है, ये हमारा इधर क्या है बाएँ, इधर हमारा दाएँ है और हम लोग सर्वे करते हुए इस लाइन पे आगे बढ़ रहे हैं। तो ऑप्टिकल स्क्वायर का अगर हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो बाएँ हाथ में रखेंगे दाएँ हाथ में रखेंगे, यही क्वेश्चन आपका पूछा गया है। For taking offset with an optical square on the right hand side of the chain line, अगर कोई चीज़ ऑप्टिकल जो कि हमको जिसका ऑफसेट लेना है वो हमारा सर्वे लाइन के राइट हैंड साइड में है, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, तो भैया उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि जो अपना ऑप्टिकल स्क्वायर है उसको बाई लेफ्ट हैंड अपराइट करना पड़ेगा, by left hand upright, B is the right answer होगा। ठीक है, क्या होगा, B is the right answer आपका रहने वाला है, B is the right answer, by left hand upright, B is the आपका राइट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। For which of the following will chain surveying be will adopted one, for which of the following will chain surveying, इनमें से किस वजह के कारण जो आपका चेन सर्वे होता है उसको बिल अडॉप्ट किया जाता है। तो भैया अगर इस लार्ज एरिया, हाँ लार्ज एरिया के तो लिए नहीं होता, small survey in open grounded, हाँ अगर हमारा स्मॉल सर्वे एरिया है और ओपन ग्राउंडेड है तो वहाँ पे इसको अपनाया जाता है। स्मॉल सर्वे रिकॉर्डेड बीड के लिए भी नहीं होता, लार्ज एरिया के लिए भी आपका नहीं होता, बी यहाँ पे हो जाएगा आपका बहुमूल्य उत्तर। अगला क्वेश्चन आपका है question number 38, what is the true area if the area calculated by a chain which is found to be point eight link too long is 100 एकड़। यहाँ पे क्या दे रखा है भैया, चैन के बारे में कुछ नहीं दे रखा, बस ये दे रखा है कि जो आपकी जो चैन की लिंक है वो पॉइंट एट लिंक क्या है, लॉन्ग है, और जो एजर एरिया है आपका वो 100 एकड़ का एरिया है। तो आपको ट्रू एरिया निकालना है कि ट्रू एरिया क्या होगा। तो मान लेते हैं कि वो कोई आपकी चैन है जिसके अंदर आपकी 100 लिंक होती है, ठीक है, मान लेते हैं कि 100 लिंक की कोई चैन है और वो पॉइंट एट लिंक टू लॉन्ग है, तो मतलब कहने का मतलब क्या होगा, वो 100.8 उसका जो होगा वो एक्चुअल लेंथ है, एक्चुअल लेंथ कितना है, वो 100.8 लेंथ है, और इसके द्वारा जो मेजरमेंट हो रही है, जो नाप रहा है वो आपका 100 एकड़ को नाप रहा है। तो ये जो मेजर्ड एरिया आपका है, मेजर्ड एरिया आपका है वो 100 एकड़ है। हमको निकालना है कि करेक्ट एरिया क्या होगा। तो यहाँ लिखो करेक्ट एरिया बराबर एक्चुअल लेंथ डिवाइड बाई के nominal length into measured area, और इसका होता है क्या, स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा आपका एक्चुअल, एक्चुअल लेंथ आपका हो जाएगा 100.8 डिवाइड बाई नॉमिनल में 100 का स्क्वायर इंटू मल्टीप्लाई में आपका हो जाएगा 100। इसको जब आप सॉल्व आउट करोगे तो आपका जो यहाँ से निकल के आएगा वो 101.6 एकड़ के लगभग निकल के आएगा। ठीक, ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो आपका हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर आपके साथ जो हम लोग जाएंगे तो यहाँ पे थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये आपका होगा 101.6 एकड़। ठीक है, 101.6 एकड़ आपका निकल के आएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं भैया, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की तरफ चलते हैं। Correction per chain length of hundred link along a slope of alpha. तो अल्फा स्लोप के लिए आपको करेक्शन निकाल के यहाँ बताना है। तो आपने क्वेश्चन को दो हज़ार सोलह में आपका क्वेश्चन ही आया हुआ है क्वेश्चन, तो इसको कैसे करेंगे तो मैं आपको थोड़ा यहाँ बता देता हूँ कि जैसे कि आपका ये जो एरिया होता है ए सी बी और आपका ए, ये आपकी कितनी है, ये आपकी हंड्रेड लिंक दे रखी है कि हमने जो चेन लिंक नापी हंड्रेड लिंक की है। ये आपका अल्फ़ा है, ये हो जाएगा हंड्रेड इंटू कास्ट अल्फ़ा। तो करेक्शन जो आपका होगा हंड्रेड कॉस अल्फ़ा माइनस के वन होगा, ठीक। तो ये आपका जो हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि अल्फ़ा रेडियन में आपका यहाँ पे जो है ये आपका जो रखा है ये आपका जो है कास अल्फ़ा माइनस वन, यहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू आप जब रखोगे यहाँ पे इसको सॉल्व आउट करोगे तो यहाँ से जो वैल्यू आपकी निकल के आती है वो one point one point one point five alpha square hundred, one point five alpha square into hundred होता है, ठीक। तो ए तो आपका होगा यहाँ पे करेक्ट उत्तर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है an angle of forty five degree with a chain line may be set out with an angle of forty five degree with a chain line may be set out with. अगर हमको कोई एंगल 45 डिग्री पे सेट करना है उसके लिए कौन सा हम लोग स्टाफ यूज़ करेंगे, ऑप्टिकल स्क्वायर, ओपन का स्टाफ, फ्रेंच, तो आपका होगा वो आपका फ्रेंच का स्टाफ होता है, क्योंकि इसके द्वारा हम लोग 45, 90 और 135 तक के एंगल को मेजर कर सकते हैं, जबकि ऑप्टिकल स्क्वायर जो होता है परपेंडिकुलर के लिए ही आपका यूज होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका जो है, क्वेश्चन अगला कह रहा है कि the distance between steps for measuring down hill to obtain better accuracy. अगर हम लोग डाउन हिल पे करते हैं तो हमारी जो एक्यूरेसी होती है वो डिक्रीज कर जाती है विद इंक्रीज ऑफ स्लोप, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा राइट आंसर, इसको आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपका है correction per chain length of hundred link along a slope having a rise of one unit in an horizontal.
यूनिट। तो जैसे मतलब कि आपकी जो चेन लेंथ है, ये आपका जो मैंने पिछले अभी क्वेश्चन कराया वैसे सेम आपका होगा। ये आपकी मान लो चेन लेंथ है, कितनी है, ये हंड्रेड लिंक की आपकी चेन लेंथ है। तो ये जो हम लोग स्लोप पे नापेंगे हंड्रेड लिंक नापेंगे। और कह रहा है कि जो आपका स्लोप है राइज में है वन रेशियो में एन हॉरिजॉन्टल है। तो आपको निकालना है कि जो करेक्शन पर चेन लेंथ हो कितना होगा। तो आप अगर यहाँ से निकालोगे कि टेन अल्फ़ा का जो मान होगा तो वन बाई एन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से निकालोगे लंब बटा आधार से अल्फ़ा का मान निकालोगे, ठीक है। हम लोग इतने के लिए निकाले थे वन वर्टिकल में एन हॉरिजॉन्टल के लिए, तो आपका कितना हो जाएगा tan alpha one by N हो जाएगा। अगर हम लोग कॉस अल्फ़ा की बात करें, क्योंकि हमको पता है जो करेक्शन होता है L cos alpha minus one होता है। अब कॉस अल्फ़ा की वैल्यू हमको निकालनी पड़ेगी, एल का मान तो मान लो हंड्रेड हो जाएगा, तो कॉस अल्फ़ा क्या होता है, आधार बटा कर्ण होती है। आधार में आपका जो आएगा, आपका आधार में जो है आपका ए बी और सी आएगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की जो आपकी डिस्टेंस होगी वो आपकी कितनी हो जाएगी, हंड्रेड इंटू कॉस अल्फ़ा करके हो जाएगी, ठीक। तो हमको जो है निकालना है एन हॉरिजॉन्टल में एक वर्टिकल में, ये आपको निकालना है आधार बटा कर्ण। तो अगर ये निकालेंगे तो इसको लिख सकते हैं क्या, under root one plus one plus N का एन का स्क्वायर, ठीक है। तो अब यहाँ अगर लिखेंगे, इसको सॉल्व आउट करेंगे, कॉस अल्फा के लिए लिखेंगे तो आधार एन हो जाएगा और कर्ण आपका हो जाएगा कितना, वन प्लस एन स्क्वायर की पावर वन बाई टू आ जाएगा, ठीक है। तो अब हमको स्लोप करेक्शन निकालने के लिए लिखेंगे कि L L cos alpha minus के वन लिखेंगे, तो एल का हो जाएगा हंड्रेड और कॉस अल्फा यहाँ आपका एन लिखेंगे divide by one plus N square की power one by two minus one, ये हो जाएगा। तो अब इसको पूरे को जब सॉल्व आउट करोगे तो यहाँ से जो आपका निकल के आता है आंसर वो आपका आता है पचास डिवाइड बाई एन स्क्वायर, जो कि ऑप्शन में कोई भी ऐसा मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से भैया इस क्वेश्चन को एसएससी ने पूछा था, पता नहीं इसमें क्या आंसर माना था, पर इस समय जो है इसमें कोई आंसर नहीं होगा क्योंकि पचास अपान एन स्क्वायर आपका होता है, ठीक है। ये आपका इस तरह निकल के आप इसको सॉल्व आउट करोगे पूरा, इसमें रख के वैल्यू करोगे इसको, तो यहाँ से पचास अपन स्क्वायर आपका आता है, ठीक। अगला क्वेश्चन आपका है in chain surveying field work is limited. जो आपका चेन सर्वे होता है उसमें फील्ड वर्क कितना आपका लिमिटेड होता है, तो आपको पता है कि इसमें केवल आपका linear मेजरमेंट होता है, इसमें कोई आपका जो है एंगुलर मेजरमेंट तो होता नहीं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका केवल हो जाएगा करेक्ट उत्तर यहाँ पे रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपका है, कट गया है भैया।
The slope correction for a length of तीस मीटर अलोंग ग्रेडियंट। बस जैसे मैंने अभी जो क्वेश्चन बताया सेम उसी पैटर्न पे क्वेश्चन लगेगा, आपको इसको होमवर्क में करना है और करके बताना इसका आंसर कितना आएगा, ठीक। जैसे मैंने बताया L cos alpha minus one, जैसे मैंने अभी पिछला क्वेश्चन बताया वैसे इस सेम क्वेश्चन आपका होगा। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि the line of true length 398 metre when measured by chain. ये चेन करेक्शन का क्वेश्चन आ चुका है, इस क्वेश्चन को हम एक सेकंड में करेंगे। जो चेन करेक्शन का क्वेश्चन होता है थोड़ा पहले समझ लो। इसमें मतलब जो है कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें हम लोगों को, को कैलकुलेशन करनी पड़ती है, बाकी कुछ ऐसे होते हैं जो आसानी से हो जाता है। जैसे इसमें कह रहा है कि a line of true length 398 metre, मतलब कोई एक लंबी रेखा है जिसकी लंबाई कितनी है 398 मीटर, ये आपकी ट्रू लंबाई है। When measured by a chain, जब उसको चेन के द्वारा नापा जाता है तो उसकी लंबाई 20 मीटर जो आपकी चेन है उसकी लंबाई आता है तो वही लंबाई 400 आता है। तो what is the actual length of the chain. तो याद रखना बढ़ी चेन कम नापती घटी नापे ज़्यादा। दो लाइन है, एक लाइन है कि बढ़ी चेन कम नापती घटी नापे ज़्यादा, तो घटी हुई चेन जो होती है वो ज़्यादा नापती है। तो 20 मीटर की चेन से अगर हम लोग सही दूरी 398 को नाप रहे हैं तो 400 मीटर आ रही है, कहीं ना कहीं जो चेन आपकी है वो ज़्यादा लंबाई को नाप रहा है। तो बढ़ी चेन कम नापती घटी नापे ज़्यादा, तो मतलब कि 20 मीटर की जो चेन लेंथ है वो अपनी एक्चुअल लंबाई में नहीं है, वो कुछ ना कुछ उसमें कुछ कटौती हो चुकी है क्योंकि वो तभी ज़्यादा आपको नाप रही है। तो एक ही ऑप्शन 20 से कम है, कौन सा, ए वाला ऑप्शन। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको इस तरीके नहीं समझ में आता तो आप फार्मूला यूज़ कर सकते हो कि जो आपका करेक्ट डिस्टेंस होता है वो आपका क्या होता है, actual length of the chain upon के nominal length of the chain into की मेजर डिस्टेंस होता है। तो आपने जो करेक्ट आपका है 398 है, बराबर एक्चुअल कितना आपका है वो नहीं पता, वही आपको निकालना है एक्चुअल चेन की लेंथ। आपके जो नॉमिनल लेंथ है 20 मीटर की है और आपने कितना मेजर किया, 400 का मेजर कर लिया है। तो 398 बराबर एक्स बटा बीस गुणे चार सौ, ये से ये कैंसिल और दो से हो जाएगा यहाँ पे 20, तो 398 बटा बीस आ जाएगा। इसको कैंसिल आउट करो, दो एक नम दो, दो एक नम दो, और ये हो जाएगा कितना, दो एक नम दो, दोनों अट्ठारह और दोनों अट्ठारह, एक सौ निन्यानवे बटा दस को हम लोग काटोगे तो हो जाएगा उन्नीस दशमलव नौ आ जाएगा। तो आप देख सकते हो उन्नीस दशमलव नौ आपका पहले भी आ रहा है, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन को आप एनालाइज करके कर सकते हो कि हाँ इसका आंसर इस तरीके से होगा, बाकी आप जो है आसानी से इसे कर सकते हो, ठीक। तो आज की क्लास के लिए हम इतना ही क्वेश्चन करते हैं, बाकी कल जो बचे हुए क्वेश्चन हैं हम कल करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आप एक लेको है, इसको आप कर सकते हो, इसमें एक्यूरेसी के ऊपर है। सबसे ज़्यादा इन्वर्ट टाइप की एक्यूरेसी होती है, फिर स्टील टाइप, मेटलिक, फिर आपका linear टाइप। आपका यहाँ पर बी आपका हो जाएगा करेक्ट उत्तर ये आपका रहने वाला है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन और कौन से बचे हैं, टेम्परेचर क्वेश्चन है, 2 3 4 5 क्वेश्चन अभी बचे हुए हैं, इसको हम लोग कल करेंगे, ठीक है। तो आज क्लास के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल फिर इसी वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद जय भारत। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा।